नमस्कार दोस्तों, वन इंडिया में मैं प्रशांत आप सभी का स्वागत करता हूं। देश का कई मौकों पर मान बढ़ाने वाली, देश के लिए ढेरों मेडल जीतने वाली, साथ ही अर्जुन अवार्ड जैसे प्रतिष्ठित सम्मान से सम्मानित भारत की स्टार महिला निशानेबाज Manu Bhaker को दिल्ली एयरपोर्ट पर बदसलूकी का सामना करना पड़ा है। एयर इंडिया ने उन्हें फ्लाइट में न सिर्फ चढ़ने से रोका बल्कि उनसे दस हज़ार दो सौ रुपये की मांग भी की गई। Manu Bhaker ने यहां तक आरोप लगाया कि उनके साथ हाथापाई की गई और उनका मोबाइल तक उनसे छीन लिया गया था। आपको पूरा मामला विस्तार से बताते हैं। दरअसल हुआ यूं कि निशानेबाज Manu Bhaker शुक्रवार को दिल्ली से Bhopal ट्रेनिंग के लिए जा रही थी, लेकिन सिक्योरिटी चेक के दौरान एयर इंडिया के अधिकारियों ने उन्हें फ्लाइट में बैठने से रोक दिया। इसके बाद Manu Bhaker ने एयरपोर्ट से ही दनादन पांच ट्वीट किए, जिसमें उन्होंने आरोप लगाया कि निशानेबाजी बंदूक से जुड़े कागजात होने के बावजूद एयर इंडिया के अधिकारियों ने उनके साथ बदसलूकी की और उनसे दस हजार दो सौ रुपए की मांग की गई। Manu Bhaker ने एयर इंडिया के अधिकारी मनोज गुप्ता और अन्य स्टाफ पर बदसलूकी करने का आरोप लगाया। मनु ने ट्वीट में लिखा, मुझे IGI दिल्ली में फ्लाइट ए आई फोर थ्री सेवन में सवार होने की इजाज़त नहीं दी जा रही है और दस हज़ार दो सौ रुपये की मांग की जा रही है, जबकि मेरे पास सभी वैध दस्तावेज और डीजीपी परमिट भी है। एयर इंडिया के प्रभारी उच्च अधिकारी मनोज गुप्ता और अन्य कर्मचारी मुझे अपमानित कर रहे हैं क्योंकि मेरे पास दो बंदूकें और कारतूस है। किरेन रिजिजू, हरदीप पुरी सर, मैं प्रतीक्षा कर रही हूं। गुस्से में लाल मनु ने इस प्रकरण को लेकर एक नहीं बल्कि पांच ट्वीट किए। अपने इस ट्वीट में मनु ने PM Modi, अमित शाह, हरदीप सिंह पुरी, DGCA को टैग किया। हालांकि बाद में खेल मंत्री किरेन रिजिजू की दखल के बाद उन्हें फ्लाइट में चढ़ने दे दिया गया। इसके कुछ देर बाद मनु ने ट्वीट कर खेल मंत्री का शुक्रिया अदा भी किया, जिसके जवाब में रिजिजू ने लिखा, Manu Bhaker आप भारत की शान हैं। समझ से परे है कि जिस खिलाड़ी को देश का खेल मंत्री देश का गौरव बता रहे हों, उनके साथ दिल्ली एयरपोर्ट पर इस तरीके का अपमान हुआ हो। अंदाजा लगाया जा सकता है कि देश के बाकी कोनों में खिलाड़ियों के साथ किस तरीके का बर्ताव किया जाता होगा। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। तमाम अपडेट्स के लिए बने रहें वन इंडिया के साथ।